हेलो एवरीवन और आज हम समरी करने जा रहे हैं toni morrison के पॉपुलर नॉवल बिलवेड की, जो कि 1987 में पब्लिश हुई थी। इसे 1988 में पुलित्जर प्राइज़ भी मिला था। ये नॉवल 1873 में सेट है। तो अब इसे शुरू करते हैं। सेथ, जो कि पहले एक स्लेव हुआ करती थी, अपनी डॉटर डेनवर के साथ रहती है। उसके घर का एड्रेस है one two four Ohio. Seth के पहले चार बच्चे हुए करते थे, लेकिन अब उसके पास केवल एक डेनवर ही रह गई है। उसके दोनों के दोनों जो बॉयज़ थे, वो तेरह साल की उम्र में घर से भाग गए थे और जो उसकी तीसरे नंबर की बेटी थी, उसकी जब डेथ हुई, सेथ के पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो ग्रेव पर उसका नाम लिखवा सके या कुछ बड़ा मैसेज लिखवा सके। वो सिर्फ़ बिलवेड लिखवाना ही अफोर्ड कर सकती थी, इसीलिए उसने उसकी ग्रेव पर बिलवेड लिखवाया। जो इनके घर का नाम है वन टू फोर ओहायो, कहीं ना कहीं वो इस घर के बच्चों की स्थिति को दिखाता है, जैसे कि डेनवर, उसके दो भाई, पर बीच में थ्री गायब है जो कि बिलवेड के लिए था। अठारह साल पहले सेथ स्वीट होम फार्म से भाग गई थी। पहले इसे मिस्टर एंड मिसेस गार्नर चलाया करते थे, वही इसके मालिक थे। मिस्टर गार्नर की डेथ के बाद मिसेस गार्नर स्कूल टीचर को ले आई। बाद में स्कूल टीचर वहाँ पर मालिक बन गया। स्कूल टीचर बहुत ही क्रूल आदमी था, उसी की वजह से सेथ को वहाँ से भागना पड़ा। जब सेथ स्वीट होम फार्म पर काम किया करती थी, उसके साथ पांच और आदमी काम किया करते थे, Paul D, Paul F, Paul A, Hale Suggs and Sixo. Seth ने हेल से शादी कर ली थी। सेथ चाहती थी कि उसकी भी एक नॉर्मल तरीके से शादी हो, पर मिस्टर और मिसेस गार्डनर ने इस चीज़ की उसे परमिशन नहीं दी। फिर उसने जैसे तैसे करके खुद के लिए एक ड्रेस बनाई और वो लोग एक दूसरे के हो गए और वहाँ पर सब लोगों ने सेथ का काफ़ी मजाक बनाया। अब प्रेजेंट में पॉल डी सेथ से मिलने के लिए, सेथ से मिलने के लिए उसके घर आता है और उसे पता चलता है कि, कि सेथ के घर में एक भूत रहता है, घोस्ट रहता है। वो उसकी डॉटर जो मर गई थी उसका घोस्ट है। उसी के डर से तो उसके बेटे भी भाग गए थे। जो डेनवर है उसे भी काफ़ी दुख होता है और बुरा फील होता है, क्योंकि वहाँ रहने वाले जो लोग हैं, उनके अड़ोसी पड़ोसी, शहर में रहने वाले लोग, वो उन लोगों से बात नहीं करते क्योंकि उनके घर में जो घोस्ट रहता है उसकी वजह से वो काफ़ी आइसोलेटेड सा फील करती है। और जो सेथ है वो इस घर को छोड़ना नहीं चाहती, वो अब किसी भी चीज़ को छोड़ना नहीं चाहती, वो इस घर से काफ़ी खुश है। सेथ पॉल डी को अपने बैक पर बने निशान के बारे में बताती है, जो कि एक चेरी चोक ट्री के जैसे शेप का है। ये निशान उसकी पीठ पर तब आया था जब उसने अपने तीनों बच्चों को, जब वो प्रेग्नेंट थी डेनवर के साथ, अपने तीनों बच्चों को सिनसिनाटी भेज दिया था। स्कूल टीचर के हेल्पर को ये बात पता चल गई। स्कूल टीचर और उसके हेल्पर ने उसका दूध ले लिया और जब उसने इसकी शिकायत उसकी ब्रेस्ट से उसका दूध ले लिया और जब उसने इसकी शिकायत मिसेस गार्नर से की तो उन्होंने अपने एक सर्वेंट से बोलकर, एक लड़के से बोलकर उसे विप करवाया। इन्हीं सब चीज़ों की वजह से तो उसे भागना पड़ा था। अब एक दिन घर में कुछ अननेचुरल घटनाएं होती हैं और पॉल्डी का सामना घोस्ट से होता है और दोनों की फाइट होती है ज़बरदस्त, पर किसी तरह पॉल्डी घोस्ट को घर से निकाल देता है, जिस पर डेनवर काफ़ी ज़्यादा निराश होती है क्योंकि अड़ोसी पड़ोसी कोई उससे बात नहीं करते, उसकी कोई फ्रेंड नहीं है, वो आइसोलेटेड फील करती है। एक वो घोस्ट थी जो उसके साथ रहती थी, उससे बातें करती थी, उसके साथ वो अपने जैसा महसूस करती थी। मतलब यहाँ डेनवर और घोस्ट का आपस में रिलेशनशिप दिखा रहे हैं कि वो घोस्ट वहाँ था, रियल में था, और डेनवर उसके साथ बातें भी करती थी और डेनवर की एक अच्छी कंपनी भी थी कि जिसके बाहर निकलने के बाद डेनवर दुखी फील कर रही है। खैर, अब हमें आगे नॉवल में सेथ की लाइफ के बारे में और पता चलता है। सेथ और उसकी माँ का आपस में बैरली ही कोई कनेक्शन था क्योंकि उसकी माँ एक स्लेव थी और वो दिन और रात स्लेवरी का काम किया करती थी और उन्हें शायद ही कभी बात करने का मौका मिलता। सेथ को याद है कि वो अपनी माँ के साथ किसी और भाषा में बात किया करती थी, अब उसे याद नहीं वो भाषा कौन सी थी। इवन उसे अपने कल्चर के बारे में कुछ भी नहीं पता, उसे अपने खुद के बारे में कुछ भी याद नहीं है। उससे पहले का जब वो तेरह साल की उम्र में उसे स्वीट होम फार्म भेज दिया गया था, उससे पहले का उसे शायद ही कुछ याद है। पॉल्डी को जेल भेज दिया गया था क्योंकि जब वो स्वीट होम फार्म को एस्केप करने में फेल हो गया तो उसे जेल भेज दिया गया। सेथ को भी कुछ समय के लिए जेल भेज दिया गया था। पॉल्डी जानना चाहता है कि सेथ को जेल क्यों भेजा गया था, बट वो पूछने से भी घबराता है क्योंकि उसे उसका खुद का पास्ट याद आ जाता है। सेथ को याद है कि जब उसने स्वीट होम फार्म को छोड़ा था और वो डेनवर के साथ प्रेग्नेंट थी, तब एक वाइट सर्वेंट ने उसकी मदद की थी जिसका नाम एमी था। वो उसे एक बोट पर मिली। उसने सेथ की काफ़ी मदद की, उसे मसाज किया, यहाँ तक कि डिलीवरी करने में भी सेथ की मदद की। एमी ने ही सेथ को पहली बार बताया था कि उसकी पीठ का जो निशान है वो चेरी चोक ट्री के जैसा दिखता है, जो कि एक सिंबल था होप का। खैर, नेक्स्ट डे एमी को और सेथ को भी एक दूसरे से विदा होना पड़ा। एक दिन सेथ, डेनवर और पॉल्डी घूमकर वापस आ रहे थे, तब उन्होंने देखा कि उनके घर पर एक महिला है जिसकी स्किन एकदम बच्चों जैसी है, पर वो एक ओल्ड लेडी की तरह चलती है टाइनी टाइनी स्टेप्स से। उसे देखकर सेथ को यूरिनेट करने का मन किया और बाद में उस औरत का, उस लड़की का नाम रिवील होता है, बिलावेड। अब वो लोग क्या करते हैं, उसे घर पे रख लेते हैं। अब कुछ दिन बीत जाते हैं, पॉल्डी देखता है कि वो वैसे तो चल नहीं पाती है, सहारा लेकर चलती है, एकदम बच्चों जैसी या ओल्ड लेडी जैसी है, पर एक रॉकर, भारी सा रॉकर उठा रही है।
इस बात पर कोई भी पॉल्डी का विश्वास नहीं करता। असल में जो बिलवेड है, वो वही तीसरा बच्चा है सैथ का, जो मर गया था। सैथ की तीसरी बेबी, डेड बेबी, बिलवेड। जब उसका सीन आता है तो वो इसी तरीके से दिखाते हैं कि वो पानी से निकली थी, जैसे कि बच्चे वाटर से निकलते हैं उसी तरह से, और उसे देखकर इसीलिए सैथ का यूरिनेट करने का मन किया था। बिलवेड पूरे दिन सैथ के पीछे पीछे घूमा करती है और उसे कहानियाँ सुनना चाहती है, कहानियाँ पूछती है, और कहानियाँ सुनते वक्त वो ऐसे रिएक्शन देती है जैसे कि उसे कहानियाँ पहले से ही पता थी। सैथ भी बिलवेड को ऐसी कहानियाँ सुनाती है जो उसने कभी डेनवर को भी नहीं सुनाई थी। पॉली और सैथ का भी अब झगड़ा होने लगता है। एक दिन इसी तरह के झगड़े में सैथ ये तक कह देती है कि सारे मैंस एक ही जैसे होते हैं, वेमेन हेटर, और अपने पति को भी ब्लेम करती है कैसे उसका पति नॉर्थ की तरफ अकेले भाग गया उसे छोड़कर। पॉल्डी बताता है कि हेल एक दिन वापस आया था, वो बिल्कुल पागलों के जैसे लग रहा था। जब उसने और मैंने तुम्हें देखा तब तुम स्कूल टीचर के नेफ्यू को ब्रेस्ट फीड करा रही थी। हेल का हाल बहुत ख़राब था क्योंकि वो इस चीज़ के बारे में कुछ भी नहीं कर सकता था। सैथ ये सब सुनकर हॉरिफाइड फील करती है और बोलती है कि अब मुझे पास्ट के बारे में कुछ भी नहीं सुनना है। अब बिलवेड डेनवर को बता देती है कि वो सैथ की मरी हुई बच्ची है, जिसे सुनकर डेनवर डर जाती है। हालांकि वो बिलवेड से कहती है इस बारे में सैथ को वो कुछ भी ना बताए, और बिलवेड डेनवर को जवाब देती है तुम मुझे मत बताओ कि मुझे क्या करना है। अब डेनवर हर चीज़ में बिलवेड का अप्रूवल चाहती है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से बिलवेड हर चीज़ में सैथ का अप्रूवल चाहती है। डेनवर को लगता है कि अगर बिलवेड चली गई कहीं तो वो अकेली रह जाएगी। अब एक दिन बिलवेड पॉल्डी को डराने के बारे में सोचती है क्योंकि उसे पॉल्डी का सैथ के साथ घूमना फिरना और उसके रूम में रहना बिल्कुल पसंद नहीं। पहले तो वो पॉल्डी को सैथ के कमरे से निकलवा देती है और दूसरे कमरे में सुलाने पर मजबूर करती है। एक दिन बिलवेड पॉल्डी के साथ फोर्स सेक्स करने की कोशिश भी करती है। पॉल्डी डरा हुआ होता है पर अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता। बिलवेड पॉल्डी को इतना डरा देती है कि वो पॉल्डी को घर के बाहर सोने पर मजबूर कर देती है। सैथ पॉल्डी से कहती है कि बाहर क्यों सोते हो, ऊपर सोया करो। इस बात से बिलवेड को गुस्सा आता है और वो डरने लगती है। वो इतना डर जाती है कि उसका विस्डम टूट गिर जाता है, जिससे वो और डर जाती है। अब हमें सैथ के पास्ट के बारे में फिर से बताया जाता है। जब एमी और सैथ अलग हुए तो सैथ तब तक चली जब तक वो स्टैम्पेड नाम के एक आदमी से मिली। फिर स्टैम्पेड और एला ने सैथ की मदद की। हेल की जो मदर थी बेबी शख्स, उनके घर पर सैथ को पहुंचाने में, जहां पर उसके बच्चों को पहले ही पहुंचा दिया गया था। 28 दिन तक सब अच्छा रहा।
वहाँ पर सेथ ने काफ़ी इंजॉय किया। बेबी शग्स ब्लैक कम्युनिटी को लेक्चर्स दिया करती थी, उसे भी सुनने में सेथ को काफ़ी मज़ा आता था। पर वहाँ एक दिन स्कूल टीचर आ गया और साथ में लाया एक शेरिफ को और अपने नेफ्यू को। और वो इतना डर गई, इतना डर गई कि उसे ऐसा लगा कि ये सब झेलने से तो उसके बच्चे को मार देना अच्छा है। उसने अपने तीनों बच्चों को मारने की कोशिश की, लेकिन सिर्फ़ जो तीसरी वाली बच्ची थी वही मरी। खैर, बेबी शख्स ने जैसे तैसे बात संभाली, फिर भी सेथ को जेल जाना पड़ा डेनवर के साथ। डेनवर बहुत छोटी थी, अकेले रह नहीं सकती थी, तो उसके साथ सेथ को जेल भेज दिया गया। फिर कुछ वाइट लोगों का ग्रुप था जो कि ब्लैक लोगों के राइट के लिए लड़ते थे। उनकी मदद से सेथ को जेल से बाहर निकाल दिया गया, क्योंकि सेथ के साथ काफ़ी अनजस्टिस हुई थी, पर उन लोगों की मदद से उन्होंने लड़ाई की उसके लिए और उसे बाहर निकाल दिया गया। पर जब सेथ जेल से वापस आई तब उसने देखा कि बेबी शख्स काफ़ी डिप्रेस हो चुकी हैं, क्योंकि जो ब्लैक कम्युनिटी के लोग थे उन्होंने उनसे बात तक करना बंद कर दिया था। जब पॉली ने स्वीट होम को छोड़ना चाहा और भागने की कोशिश की तो उसे स्कूल टीचर ने पकड़ लिया और उसके बाद ब्रांडी वाइन नाम के एक मास्टर को बेच दिया। पॉली ने ब्रांडी वाइन को मारने की एक दिन कोशिश की, जिसके लिए उसे जेल भेज दिया गया। तो वहाँ जॉर्जिया की जेल में उसे दिन भर काम करवाया जाता और रात को एक बॉक्स में बंद कर देते थे। एक दिन वो जैसे तैसे उस जेल से भागा और नॉर्थ पहुँचा, पर इस इंसिडेंट ने उसके दिल को एक टिन के डिब्बे की तरह हार्ड बना दिया और बंद कर दिया। अब वो प्यार करने या कोई भी पोजेशन रखने से डरने लगा। पर जब से उसने बिलवेड के साथ रोमांस किया है, उसके दिल को कुछ हो गया है। अब वो टाउन में काम करने लगा है और वो स्टैम्पेड के साथ काम करने लगा है। एक दिन स्टैम्पेड पॉल्डी को एक अखबार की कटिंग दिखाता है, जिसमें न्यूज़ होती है कि कैसे सैथ ने अपने बच्चों को मारने की कोशिश की, जिसको देखकर पॉल्डी हॉरिफाइड फील करता है। पॉल्डी घर जाकर इस बारे में बात करता है सैथ से, तो सैथ कहती है कि मैं क्या करती, मैं बहुत डरी हुई थी, मुझे लगा स्कूल टीचर के साथ अगर मेरे बच्चे रहते तो इससे अच्छा तो उनके लिए मर जाना बेहतर था। पर पॉल्डी उसकी बात से सहमत नहीं होता और क्योंकि वो डरा हुआ होता है, वो डर जाता है, इसलिए सैथ से कहता है कि हम जैसे स्लेव्स को कोई भी लव या पोजेशन रखने का अधिकार नहीं है। तुमने लव और पोजेशन में अपने बच्चों को मारने की सोची इस इंसिडेंट के बाद और बिलाविड के साथ हुए उसके रोमांस के बाद वो काफ़ी अशेम्ड फील कर ही रहा था, इसीलिए वो one two four Ohio house को छोड़कर चला जाता है। अब स्टैम्पेड को जब पता चलता है कि पॉल्डी चला गया है तो स्टैम्पेड को बुरा लगने लगता है, तो वो सोचता है कि वो जाकर सेथ से माफ़ी मांगेगा। वो वहाँ घर पर तो पहुँचता है पर नॉक नहीं करता, क्योंकि उसे काफ़ी अशेम्ड फील हो रहा होता है कि कैसे, मतलब जब सेथ के साथ इतना सब कुछ बुरा हुआ, ब्लैक कम्युनिटी ने भी उन लोगों से बात करना छोड़ दिया, तब उसने भी उन लोगों का ध्यान नहीं दिया, उनका साथ नहीं दिया। अब एक दिन सेथ अपनी सेथ अब एक दिन सेथ दोनों लड़कियों को आइस स्केटिंग के लिए ले जाती है और तब वो बिलाविड को एक गाना गाते हुए सुनती है। सैथ को याद आता है कि ये गाना तो केवल वो अपने बच्चों के लिए गाया करती थी और तब वो रियलाइज़ करती है कि जो ये लड़की है, ये उसकी बिलाविड है, उसकी बेटी है और फिर उसे काफ़ी गिल्टी फील होता है। वो सोचती है कि अब उसे बिलाविड को समझाना होगा कि जब उसने वो फैसला लिया उसे मारने का, वो क्यों लिया। अब एक दिन स्टैम्पेड फिर से सेथ के घर आता है। वो नॉक करने जा रहा होता है पर फिर से नहीं कर पाता, पर तभी वो देखता है बिलाविड को और डेनवर को आपस में खेलते हुए, बात करते हुए। अब उसे काफ़ी सुपर नेचुरल एलिमेंट से फील होते हैं, वॉइसेस से फील होती हैं। डेनवर को वो स्टोरी याद है जो उसके भाई ने उसे सुनाई थी कि कैसे उसकी माँ ने अपने ही बच्चों को मारने की कोशिश की, जिस बात से डेनवर हमेशा डरी रहती है। डेनवर सोचती है अगर माँ ने फिर से बिलाविड को मारने की कोशिश की तो मुझे बिलाविड को बचाने के लिए तैयार रहना होगा। हालांकि डेनवर को कहीं ना कहीं लगता है कि सैथ ने बिना वजह ये सब नहीं किया होगा, कोई ना कोई वजह तो रही होगी। अब एक दिन चर्च में पॉल डी होता है और वो अपने पास्ट के बारे में, अपने भाइयों के बारे में सोच रहा होता है, पॉल ए और पॉल एफ के बारे में। तो वो सोचता है कि कैसे वो अपने आप को ही, अपने अस्तित्व को ही क्लेम नहीं कर सकता। तभी वहाँ पर स्टैम्पेड आ जाता है और पॉल डी को सैथ के पास वापस जाने के लिए कहता है। पॉल डी बताता है कि वो सैथ के पास वापस नहीं जाना चाहता, क्योंकि क्योंकि उसे सैथ ने जो किया उससे डर लगता है, पर उससे ज़्यादा डर लगता है बिलाविड से। यहाँ बिलाविड पास्ट को दर्शाती है क्योंकि बिलाविड भी पास्ट है और पॉल डी जो कि अपने पास्ट के बारे में बात तक नहीं करना चाहता, एक्सेप्ट नहीं करना चाहता, उससे डरता है, ये उस बात को दर्शाता है। अब दूसरी ओर सैथ बिल्कुल पागल जैसी हो गई है। बिलाविड के लिए वो एक्स्ट्रा कोशिशें कर रही है, वो जितना कमाती है उससे ज़्यादा खर्चा करती है। वो बिलाविड के प्यार में इतनी पागल हो गई है कि उसने अपनी नौकरी तक गंवा दी है। डेनवर अपनी माँ को लेकर चिंतित है, इसीलिए वो घर से निकलने के बारे में सोचती है। वो लास्ट टाइम घर से तब निकली थी जब वो सात साल की थी, पर उसे अपनी माँ की चिंता है और उसे किसी न किसी से तो मदद लेनी ही होगी, इसीलिए वो घर से बाहर निकलती है। वो लेडी जोन्स के पास जाती है। जब वो सात साल की थी तब उसने स्कूल जाना बंद कर दिया था, पर उससे पहले वो लेडी जोन्स के यहाँ ही पढ़ा करती थी। डेनवर लेडी जोन्स को बताती है कि मेरी माँ बीमार हो गई हैं और अगले कुछ हफ्तों तक डेनवर को फूड बास्केट मिलने लगती हैं। डेनवर उस बास्केट में से खाना लेती है, उनमें थैंक यू का नोट लेकर लौटा देती है। ये बास्केट उन्हें उनकी कम्युनिटी वाले भेजते हैं। इस तरह से डेनवर काफ़ी लोगों से जान पहचान भी कर लेती है। अब पूरा दिन बिलाविड को समझाने में ही निकलता है सैथ का कि उसने उसे क्यों मारा था, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि बिलाविड का जीवन बिल्कुल सैथ के जैसा हो। हालांकि बिलाविड ये कभी नहीं समझती और सैथ को माफ़ नहीं करती है, लेकिन डेनवर सैथ को माफ़ ज़रूर कर देती है। डेनवर है वो मिस्टर बॉडविन के यहाँ काम करने लगती है। Mister Baldwin one of the person है जिन्होंने सैथ को जेल से बाहर आने में मदद की थी।
अब वो उनके यहाँ काम करने लगी है तो वो उनकी सर्वेंट जेनी को बोलती है कि मेरी माँ की तबीयत मेरी कज़न बिलवेड की वजह से ख़राब हो गई है। अब जेनी जो कि पास्ट की सारी स्टोरी जानती है, उसको पता है कि वो उसकी कज़न नहीं है, वो उसकी है ना मरी हुई बेटी है तो वो है ना पूरे टाउन को बता देती है कि जो सेथ की मरी हुई बेटी है वो बदला लेने के लिए वापस आ गई है। अभी टेल पूरे टाउन में पॉपुलर हो जाती है, सबको पता चल जाती है। लोगों को सेथ से सिंपैथी होने लगती है। अब एक दिन एला, जिसने भी सेथ की मदद की थी यहाँ पर आने में, जब वो स्वीट होम फार्म से भाग कर आई थी या घर पहुँचने में मदद की थी, वो तीस ब्लैक वुमेन्स को इकट्ठा कर कर सेथ के घर पहुँच जाती है जब डेनवर घर पर नहीं होती है। और वो वहाँ इसलिए पहुँची है क्योंकि वो सेथ का सपोर्ट करना चाहती हैं। अब वो गाने गाना शुरू कर देते हैं और प्रार्थनाएं करना शुरू कर देते हैं। वहाँ मिस्टर बॉडविन भी आ जाते हैं। अब ये सब चल रहा होता है तभी बिलवेड घर की छत पर आ जाती है। उसने कुछ नहीं पहना हुआ है, वो बिल्कुल नेकेड है और प्रेग्नेंट है। सब लोग बिलवेड को देखकर शॉक में आ जाते हैं और तभी सेथ भी घर के बाहर आकर देखती है कि यहाँ चल क्या रहा है। अब सेथ क्या करती है, मिस्टर बॉडविन पर हमला कर देती है क्योंकि वो एक उसे स्कूल टीचर की तरह ही देखती है जो उसके बच्चे से उसे अलग करना चाहता है। हालांकि एला और औरतें उसे रोक लेती हैं और वो ग्राउंड पर गिर जाती है। अब इन गानों और प्रार्थनाओं के शोर से और इन सब के जॉइंट एफर्ट से बिलवेड वहाँ से गायब हो जाती है। अब पॉल डी वन टू फोर वापस आने की सोचता है। वो सोचता है कि जो कुछ अफवाहें उड़ रही हैं क्या वो सच है। रास्ते में तभी डेनवर मिलती है और दोनों में काफ़ी अच्छी कॉन्वर्सेशन होती है। डेनवर पॉल डी को अपने विचार बताती है और कहती है मुझे लगता है वो मेरी डैड सिस्टर से भी ज़्यादा कुछ और है, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगता है। जब पॉल डी घर वापस आता है तो पॉल डी देखता है कि बिलवेड वहाँ से जा चुकी है और घर बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे वो बिलवेड का ही घर हो, जहाँ बिलवेड थी। उसके रिबन्स, उसकी कलरफुल ड्रेसेस, यहाँ तक कि वो ड्रेस भी टंगी हुई थी जो वो पहन कर आई थी। पॉल डी सैथ से मिलता है और कहता है कि वो यहाँ रुकने के लिए आया है और अगर हम लोग साथ में फ्यूचर बनाएं तो कैसा रहेगा। सैथ अब कम्प्लीटली डिप्रेस्ड हो चुकी है, जैसे कि बेबी शग्स एक ज़माने में हो गई थी, पर शायद एक होप बाकी है क्योंकि पॉल डी, डेनवर और कम्युनिटी के लोग अब उसके साथ हैं, तो शायद वो हील कर जाएगी। इस सब के बाद कहानी के अंत में एक अफवाह उड़ती है कि एक लड़की ने जंगल में बिलवेड को देखा है, एकदम कमज़ोर, एकदम वीक। अब जो टाउन के लोग हैं धीमे धीमे कर कर बिलवेड को भूलने लगते हैं। उन्हें बिलवेड का एग्जिस्टेंस तो याद है पर वो उसका नाम भूल जाते हैं। वन टू फोर को बेच दिया जाता है और ये तीनों पॉल डी, डेनवर और सैथ एक नया घर ले लेते हैं और वहाँ रहने लगते हैं। कम्युनिटी भी अब उनके साथ अच्छे से व्यवहार करने लगी है। अंत में राइटर इस कहानी को इस कहानी को स्लेव शिप पर मरे हुए ब्लैक कम्युनिटी के लोगों को डेडिकेट करती है और बोलती है कि हमें अपना बेहतर जीवन, आने वाला जीवन बेहतर बनाने के लिए अपने पास्ट को भी याद रखना ही होगा। बिलवेड इस कहानी में अफ्रीकन अमेरिकन स्लेवरी के पास्ट को रिप्रेजेंट करती है, जिसे कम्युनिटी को एक्सेप्ट करना होगा, क्योंकि पास्ट को एक्सेप्ट करने से, उसको कहीं कहीं कुछ कुछ पार्ट्स में रखने से, जैसे कि हमने देखा कि घर में बिलवेड के अंत में साइंस देखने को मिलते हैं, उसके रिबल्स, उसकी ड्रेसेस, और जंगल में किसी ने बिलवेड को देखा, उस तरीके से अपने पास्ट को याद रखने में, कुछ पार्ट्स में याद रखने में, उसे एक्सेप्ट करने में ही भलाई है। और लोग धीमे धीमे कर कर उसे एक्सेप्ट करने के बाद ही उसे भूल जाएंगे, मूव ऑन कर सकेंगे, मूव ऑन कर सकेंगे और अच्छी ज़िंदगी भी बिता सकेंगे, पर उसे एक्सेप्ट तो करना ही होगा। तो ये थी समरी बिलवेड की। अगर आपको ये समरी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, अपने फेवरेट लोगों को मेरी वीडियो शेयर करना और अपने सजेशंस को और क्वेरी को कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.